नमस्कार दोस्तों एक बार फिर स्वागत आप ही के अपने हैं यूटूब चैनल दोस्तों बहुत बड़ी ब्रेकिंग निज निकल के आई है कस्मीर से आई फिर एक बड़ी ख़बर जिया दोस्तों सबसे बड़ी ख़बर आई है धारा 35 ए और धारा 370 को लेकर कई दिनों से यहांपर चरचा में था कस्मीर का सीरी नगर और जमु कस्मीर पूरा तो यहांपर धारा 35 और 3078 वाली है जाय मुकर के जितने भी बड़े दिग्र नेता है सबको यहांपर खलवली हो चुकी है क्योंकि सेना को यहांपर खुली चूट दे दी किये अभी-बी की ताजा समच आपको इस वीडियों बताने वाला हूं तो दोस्तों आप वीडियो के अंतक जरूर बने दीजे के साथ वीडियो लाइक जरूर कर दीजे का और ऐसी लटेश्ट अपडेट पाने के लिए चेनल जरूर जरूर सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको हर परकार की जमू कस्मीर से अपडेट साथ में किसी भी राजे और किसी भी सरी भी कोई अपडेट आए तो उसकी जानकरी आपको सबसे पहले मिलते रहे तो चलो दोस्तों देखते हैं सारी जानकरी तो यहां आप देख शुकते हो 35 एको लेकर बड़ी खबर आईए जमू कस्मीर में और खासकर घाटी में ज्यादातर लोग मान रहे कि सविदान का अनुचे 35 एस समाप्त होने जा रहा है इस बीच रिपोर्ट्स आ रही है कि राज्ये में जमू घाटी और लदा को तीन के अंदर सासित परदेसों में विवाजित करने के विचार पर भी काम किया जा रहा एक आदमी कस्मीरी के लिए इस समय प्रात्मिक्ता पूरी तरह अलग है इस तरह समय उसकी चिंता रासन दवाईयों और खादे तेल नमक चाय दाले और सबजियों जैसी राजमरा की जरूतों की चीजों को इकठा करना है उसके अलावा यहाँ पर आप देख सुत्रों के नुसार शीर सुत्रों क ने का कि सुरुक सावलों को गाठी में सिकंजा कसने के लिए अगले 24 गंटों में त्यार रहने के लिए का गया सरकारी सुत्र ने का कि अमनात यात्रियों और परियेटकों को गाठी से निकलने के लिए बहतर गंटे का समय दिया गया बहतर गंटे के अंदर जमुकस्मीर को खाली करना है इस बीज गाटी में ATM बुतो और पेंट्रोल पंपो पर बीड उमड़ाई है उसके अलावा गाटी में 30 साल बाद में डर फेला रही है सरकार जी यहां दोस्तों जमुकस्मीर सरकार फिर से डर फेला रही है इस तरह जहां परसासन अच्छानक योजना ही बना रह इस बीज जो यह कहते है कि इस राजे के विशेश दरजे को बदलने के विचार के अंदर भी खिलवार नहीं कर सकता है वे बीज चकीत है राजे परसासन और केंदरी सुरक्साइजेंसियों के साथ मिलकर अभ्यास करने के बीज कस्मीर ने लंबे समय तक कर्फिव लगे रह ताकि अनुचेद पेती से को निरस्त करने की किसी भी स्तर पर कोई योजना नहीं है यही बात उनोंने सनिवार को भी दोराई की अत्रिक्त जवानों की तेनाती सुरक्साख के मकसद से हैं किसी सुवेदानिक प्रावदान में बदलाव को लेकर नहीं बता दे कि विदायका को राजे के इस्ताई निवासी को परिवासित करने की अनुबती देता है राजे परसासन मानता है कि राजे पाल का यह बयान अफवाओं को खतम करने के लिए प्रियापत है वहीं बड़ी खबर आई है लाईव सीमा पर सेना का बड़ा ओपरेशन गुस्पेट क को मार गिरा है इनमें पाकिस्तान की बोर्डर एक्शन टीम के सेनिक भी है इनकी लासे अभी बोर्डर पर ही पड़ी है क्योंकि दोनों तरप से भारी भारिंग हो रही है यहां आप देख सकते हो जो फोटो आपके सामने स्क्रीन पर दिखाए देग रही है एक दो तीन और यह चार फोटो है जो वहां पर दोस्तों सामने जो केरन चो चोकी थी वहां सामने वाली चोकी से वहां से यह फोटो लिये गए है जो पाकिस्तान कोंबेक्ट के यहां पर चार आतंगवादियों और दो आपके जो पाकिस्तान के सेना के जवान है जो गुस्पेट करते पर बारतिय सिना ने सीमा पर बड़ा उप्रेसर करते हुए सीमा पार गुस्वेट कर रहे आदा दर्जन से ज्याद आतंगवादियों को मार गिरा है इनमें पाकिस्तान की बोर्डर एक्षन टीम के सेनिक भी है इनकी लासे अभी बोर्डर भी पड़ी है क्योंकि दोनों को मार गिरा हुए इस मुटबेड में एक जवान भी यहां पर सहीद होने की हतात आईए उसके अलावा आप यहां देखते हो जमुकस्मिर के सोप्या जिले में आतंगवादियों और सुरुकसा बलों के भी सुकरवार को मुटबेड में सुरुकसा बलों और एक चलाया गया तलासी दल पर आतंगवादियों उन्हें गोली बारी करने के बाद मुटबेड यहां पर सुरू हुए तो दोस्तों यह देख सेकते हैं आप जमुकस्मिर से बड़ी अपडेट आईए इससे रिलेटेर दोस्तों कहीं भी किसी विराजी और किसी विसायर की कोई जिब आप